स्टूडेंट्स, हमारा जो टॉपिक है वो है data analysis tools used in Excel. कुछ आपके पास टूल्स हैं एक्सेल के अंदर, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर, जिससे आप अपनी इन्वेस्टिगेशन को इजी बना सकते हैं, जिससे आप अपनी इन्वेस्टिगेशन टाइम इन्वेस्टिगेशन में टाइम सेव कर सकते हैं, जिससे आप अपनी इन्वेस्टिगेशन से आ, ऐसे टूल्स हैं जिससे आप अपनी इन्वेस्टिगेशन में कॉस्ट सेविंग कर सकते हैं। वो ऐसे टूल्स क्या हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। अभी हम जेनेरिकली डिस्कस करते हैं इस स्लाइड के ऊपर। स्ट्रैटिफिकेशन है, डुप्लीकेट सर्चेस है, गैप टेस्ट है, सॉर्ट एंड इंडेक्सिंग है, ग्राफिंग है, रिकॉर्ड सिलेक्शन है, ज्वाइनिंग फाइल्स है, कोरिलेशन एनालिसिस है, कंप्लायंस वेरिफिकेशन है, फिल्टर एंड डिस्प्ले क्राइटेरिया है, फजी लॉजिक मैचिंग मैचिंग है एंड डेट फंक्शन है। हम इसको देखते हैं, इसमें मोस्टली हम डिस्कस करेंगे। ये आपके पास स्ट्रेटिफिकेशन है। स्ट्रेटिफिकेशन के अंदर हम क्या करते हैं, आपके पास जितनी भी इनवाइसेस आ रही हैं, जितनी भी अमाउंट्स की, उन अमाउंट्स को हम क्या कर लेते हैं, स्लैब्स बना लेते हैं। ये स्लैब्स बन रहे हैं और फिर इन स्लैब्स के अंदर जितनी जितनी इनवाइसेस आ रही हैं उनके नंबर लिख लेते हैं। तो टोटल 831 इनवाइसेस हैं। फिर हम ये देख लेते हैं कि 80 से जो आपके पास 10.5% है, जो आपके पास इनवाइसेस का टोटल है वो टोटल के 10.5% है, जैसे कि ये है। 23.6% इनवाइसेस जो हैं वो इस स्लैब के अंदर आ रही हैं, मतलब उन इनवाइसेस की वैल्यू $1001 से $5000 के अंदर है। लाइक वो $1500 की भी हो सकती है, $2500 की भी हो सकती है, $3000 की भी हो सकती है। सो, वो इतनी अमाउंट्स की हैं। फिर आपके पास 359 इनवाइसेस ऐसी हैं जो $5001 से $10,000 के दरमियान फॉल कर रही हैं, उनका टोटल इतना है। और कुछ इनवाइसेस इसी तरह टेन थाउजेंड वन डॉलर से ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर के अंदर आ रही हैं, तो उनका टोटल अमाउंट्स का ये बनता है और 12.3% बनता है इसका टोटल। तो यहाँ से आपको क्या पिक्चर क्लियर आ रही, क्या पिक्चर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। यहाँ से आप ये देख सकते हैं कि ऐसी कौन सा ऐसी कौन सी इनवाइसेस का टोटल सबसे ज़्यादा है, वो हम उसको पहले इन्वेस्टिगेट कर लें। सपोज अगर हम बात करें तो ये देखें, इन ये टोटल बहुत बड़ा है, ठीक है। इसी तरह हम ये देख सकते हैं कि ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा इनवाइसेस आ रही हैं, ये देखें 68 इनवाइसेस हैं और इनका टोटल भी यही बन रहा है। अब आप ये देखें यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा फोकस करें।
ये आपके पास 68 इनवाइसेस हैं 2 मिलियन की और ये 359 इनवाइसेस हैं 2.5 मिलियन की, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, आप ये वाली इन्वेस्टिगेट कर लेंगे, कहाँ 68 कहाँ 359 इनवाइसेस। 68 इनवाइसेस का टोटल 2 मिलियन है, 359 इनवाइसेस का टोटल 2.5 मिलियन है। सो यहाँ से आपने क्या किया, अपना टाइम बचाया और पहले आपने इसको क्या किया, इन्वेस्टिगेट कर लिया। सो, ये आपको बताता है कि कौन सा एरिया आप पहले इन्वेस्टिगेट करें, कौन सा एरिया बाद में इन्वेस्टिगेट करें, तो जिससे आपका टाइम बच सकता है। नेक्स्ट आपके पास डुप्लीकेट सर्चेस। कंपनी का डाटा आपके पास होता है तो कंपनी के डाटा के अंदर आप ये देखते हैं ऐसे यूनिक नंबर्स जो कि डुप्लीकेट नहीं होने चाहिए लेकिन डुप्लीकेट आ रहे होते हैं। जैसे कि हम बात करें सेकंड पैराग्राफ की, फॉर एग्जाम्पल ऐसा डेटा हम सर्च करेंगे जहां पे चेक नंबर डुप्लीकेट आ रहे हैं। आपको पता है चेक नंबर कभी भी दो एक एक नंबर के चेक दो नहीं हो सकते, तो ऐसे चेक नंबर्स जो कि नंबर डुप्लीकेट आ रहे हैं उन ट्रांजैक्शंस को आप इन्वेस्टिगेट करेंगे। इनवॉइस नंबर्स कभी भी एक जैसी नहीं हो सकती हैं, तो आप उनको इन्वेस्टिगेट कर लेंगे। सो डुप्लीकेट सर्चेस क्या है, आपको हेल्प करेगा कि कौन सी ऐसी डाटा है जो डुप्लीकेट आ रहा है। अगर डुप्लीकेट तो आना नहीं चाहिए तो आप उनको पहले इन्वेस्टिगेट कर लेंगे। इसी तरह आपके पास गैप टेस्ट है। गैप टेस्ट क्या होता है, जैसे आपका इनवाइसेस के सीरियल नंबर्स होते हैं, चेक्स के सीरियल नंबर्स होते हैं, आप उसमें देखेंगे ऐसे कौन से चेक हैं जो मतलब सपोज अगर मैं बात करूं चेक का नंबर डबल जीरो वन है, double zero one, double zero two, double zero three, double zero four, double zero five, एकदम से डबल जीरो नाइन चेक आ गया, तो डबल जीरो फाइव और डबल जीरो नाइन के जो बीच वाले चेक हैं तीन, डबल जीरो सिक्स से डबल जीरो एट, वो किधर हैं, आप उसको इन्वेस्टिगेट कर लेंगे। इनवाइसेस हैं, एकदम से सीक्वेंस वाइज वो चल रही हैं लेकिन एकदम से उनका सीक्वेंस क्या हुआ, खत्म हो गया, आगे पीछे हो गया, मिसिंग होगी, तो आप उन नंबर्स को इन्वेस्टिगेट कर लेंगे। इसी तरह आपके पास सॉर्टिंग है। सॉर्टिंग में क्या है, आप हमेशा जो बड़ी वैल्यूज हैं उनको आप सॉर्ट कर सकते हैं फ्रॉम लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट या स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट। तो आप सॉर्टिंग से आपको ये पता लग सकता है कि सबसे बड़ी वैल्यूज कौन सी हैं और सबसे छोटी वैल्यूज कौन सी हैं, तो आगे आप उसके मुताबिक अपने आप को फोकस कर सकें। इसी तरह है आपके पास ग्राफिंग। ग्राफिंग एक वाहिद एलिमेंट है जो सिंपल आप डाटा आप जब आपके पास होता है उसको राइट क्लिक करें, आप ग्राफ बना लें, सिर्फ वन क्लिक के ऊपर वो ग्राफ बन जाता है। ग्राफ से आपको फौरन क्लिक हो जाता है कि कहाँ पे प्रॉब्लम है, कौन सा एरिया प्रॉब्लमेटिक है। जैसे कि ये जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस हैं।
अब उन्होंने मुख्तलिफ मतलब बताया कि पूरे साल में ये एक्सपेंसेस हैं आपके पास गिवन थे, आपने सिंपल राइट क्लिक करके ग्राफ ग्राफ बनाया तो आपको साथ ही क्लिक हो गया कि सबसे ज़्यादा एक्सपेंसेस नवंबर में हुए थे। सपोज नवंबर को हमें सबसे पहले टारगेट करना चाहिए क्योंकि ये अनयूजुअल है नवंबर, देख रहे हैं आप। तो आप सबसे पहले नवंबर पे जब फोकस करेंगे तो क्या होगा, आपका टाइम बचेगा, आप फोकस रहेंगे, आपकी कॉस्ट भी बचेगी। हो सकता है सारा प्रॉब्लम यहीं पे निकला है। अब ये ना अगर टूल्स हो, आप पहले जैन का कर रहे हो, फेब का कर रहे हो, मार्च का कर रहे हो, फिर नवंबर की बारी आए और फिर आप कहें अच्छा यार दस महीने के बाद जाके नवंबर में हमें कुछ मिला, तो डायरेक्ट आप इलेवेंथ मंथ पे आ जाएंगे और आप अपनी बहुत सारी क्यूरीज यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। इसी तरह है आपके पास कोरिलेशन एनालिसिस। कोरिलेशन एनालिसिस होता है जब एक वेरिएबल दूसरे वेरिएबल पे डिपेंडेंट होता है। मतलब अगर मैं बात करूं, आप जितनी मार्केटिंग करेंगे उतनी प्रोडक्ट की सेल्स बढ़ेंगी। तो मार्केटिंग करना इंडिपेंडेंट वेरिएबल और सेल्स डिपेंडेंट वेरिएबल है, क्योंकि सेल्स किसके ऊपर डिपेंडेंट है, मार्केटिंग के ऊपर। आप मार्केटिंग करते जाएं जो कि इंडिपेंडेंट है, आपकी सेल्स बढ़ती चली जाएंगी, मार्केटिंग नहीं करेंगे सेल्स नीचे आ जाएंगी। इसी तरह आप ये देखें, the gallons of paint used should increase as the number of houses painted increases. अगर आपने घर ज़्यादा से ज़्यादा पेंट किए हैं तो ज़ाहिर बात है आपका पेंट भी उतना ही लगेगा। तो इसी तरह आपने ये देखना है कोरिलेशन एनालिसिस कि अगर कंपनी की सेल्स बढ़ रही हैं तो कॉस्ट भी बढ़नी चाहिए, अगर कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है तो सेल्स भी बढ़नी चाहिए, और अगर सेल्स नहीं बढ़ रही तो आइडल एक्सपेंसेस कम होने चाहिए। तो आपने ऐसे कोरिलेशन एनालिसिस करना है कि जो एक वेरिएबल दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हो। ये आपके पास है फजी लॉजिक मैचिंग। इसमें क्या होता है ये हम पढ़ लेते हैं। Employing fuzzy logic techniques can help identify records with similar or potentially duplicate, though not identical, such as आपके पास ऐसा डेटा अवेलेबल है जैसे कि किसी का एड्रेस लिखा हुआ है फर्स्ट स्ट्रीट और किसी उसी किसी और एम्प्लॉय का सेम एड्रेस लिखा हुआ है इस तरह से करके फर्स्ट स्ट्रीट, ये भी फर्स्ट स्ट्रीट है। अब आप देखें सिमिलर ज़रूर है लेकिन आइडेंटिकल नहीं है, और हो सकता है किसी और एम्प्लॉय का एड्रेस लिखा हो फर्स्ट स्ट्रीट, तो हो सकता है एक ही एड्रेस तीन चार एम्प्लॉयज में आ रहा हो लेकिन हो सिमिलर एड्रेस लेकिन लिखने का तरीका फर्क हो। इसे कहते हैं, आप जब इस तरह की सर्च करेंगे इसको कहते हैं फजी लॉजिक मैचिंग, जिसमें डाटा सिमिलर होता है लेकिन आइडेंटिकल नहीं होता। This line is very very important as a potentially duplicate though not identical. So ये जिस तरह फर्स्ट एड की एग्जांपल, बहुत अच्छी एग्जांपल आपको समझ आई होगी यकीनन। तो फजी लॉजिक मैचिंग भी आपको हेल्प करती है, जो क्रिटिकल एरियाज हैं या कोई प्रॉब्लमेटिक डाटा होगा वो आप फटाफट या जल्दी से जल्दी इस मैचिंग के थ्रू आप पहले एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो ये थे आपके डाटा एनालिसिस टूल्स जो कि एक्सेल के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपकी इन्वेस्टिगेशन में हेल्प कर सकते हैं। आपका टाइम बच सकता है, कॉस्ट बच सकती है और आप अपनी इन्वेस्टिगेशन को as soon as possible complete कर सकते हैं।